नमस्ते डियर फ्रेंड्स, वीडियो लेट बनाने के लिए I am so sorry because exam चल रहे थे, मैं बिज़ी था तो मैं टाइम नहीं दे पाया। जिन साथियों ने मुझसे कुछ पूछा वीडियो पे आ, और या मैसेज करके मैंने सब उनको बता दिया रिगार्डिंग nd year आपका जो भी आप जो रजिस्ट्रेशन है, री रजिस्ट्रेशन, और कुछ साथी जो अभी नए भर रहे हैं उनके मैसेज आ रहे हैं, तो मैंने कोशिश की है कि इस वीडियो में मैं आप दोनों को चीज़ें वो बता पाऊँ जो आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। तो आप लोग पूरे ध्यान से वीडियो देखिएगा और इसमें बहुत ज़रूरी है वीडियो, क्योंकि अगर आपने ऑप्ट ही गलत करे सब्जेक्ट्स तो सारी मेहनत ही ख़राब है, चाहे आप खुद पढ़ें, किसी की हेल्प लेके पढ़ें, बट सारा सारा बेकार है। तो अभी दो तरह के साथी हैं, एक वो साथी हैं जो कुछ करना चाहते हैं इंग्लिश लिटरेचर में, और अभी कुछ वो साथी हैं जो सिर्फ फॉर्म भरना और पास होना चाहते हैं। तो मैं दोनों की बहुत अच्छी तरीके से मैंने रिसर्च करके हेल्प करूँगा और बहुत अच्छे तरीके से मैं बताऊँगा कि किसको क्या-क्या ऑप्ट करना चाहिए और क्यों करना चाहिए और क्यों नहीं करना चाहिए। तो बने रहिए वीडियो के साथ। तो मैं शुरुआत करता हूँ कि जो मैंडेटरी है या कंपलसरी सब्जेक्ट है उनकी तो कोई बात ही नहीं करनी, वो तो लेने ही लेने हैं, है ना। अब शुरुआत होती है सेकंड, यहाँ से nd year के कि 4 या 15 में से कौन से हमें ऑप्ट करने चाहिए। देखिए 4 भी आसान है और 15 भी आसान है, ठीक है। कंपैरेटिव लिटरेचर भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है और एस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज भी मुश्किल नहीं है। और अगर कोई बिल्कुल चाहता सिर्फ पास होना है, मुझे कुछ नहीं करना है, तो आप कंपैरेटिव लिटरेचर सिंपल भी ले सकते हैं, ईजी है, और एस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज भी ईजी है, पर 15 थोड़ा ज़्यादा ईजी है, थोड़ा मतलब इतना ईजी भी नहीं है। मान के चलो कोई चीज़ 100 किलो है, कोई 80 किलो है या 90 किलो, बस इतना ईजी है, बहुत ईजी नहीं है, क्योंकि लिटरेचर में तो कुछ ईजी होता ही नहीं है। तो इसका मैंने बता दिया आपको। nd year पर साथी जो कुछ साथी कंफ्यूज हैं, वो जो लिटरेचर में बहुत आगे कुछ करना नहीं चाहते, तो मैं शुरुआत उनके से ही करता हूँ कि आपके साथ प्रॉब्लम क्या आ रही है और उसका सॉर्ट आउट क्या है, सॉल्यूशन क्या है। हमारे कुछ साथी इनमें परेशान हैं, तो क्या परेशान है, वो कह रहे थे हमने फ़र्स्ट ईयर में लिया ये वाला मॉड्यूल, मॉड्यूल 3, लेकिन इसमें 14 है और हम लेना चाह रहे हैं मॉड्यूल 4, इसमें फिर 14 है, तो हम क्या करें। तो डियर माय डियर ऑल, देखिए जो जिन्होंने ये डिज़ाइन किया है मॉड्यूल, उन्होंने ये डिज़ाइन नहीं किया कि आप दोनों ईयर में ईजी ईजी ले लें, फ़र्स्ट ईयर में भी और nd year में। उन्होंने मॉड्यूल को सेट इस तरह से किया है कि आप फ़र्स्ट ईयर में ईजी ले लें, ये ना लें तो या ये ले लें, और तभी उन्होंने 14 को दो बार लगाया है, क्योंकि किसी भी उसके अंदर आप एक सब्जेक्ट को 2 साल नहीं पढ़ सकते। तो इस बात को आप समझ लीजिए कि आपको इनमें से एक ही लेना है ईजी के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे आप फ़र्स्ट ईयर में ये ले लीजिए, ये ले लीजिए, nd year में ये ले लीजिए, या मॉड्यूल 4, 3 या 4, आपको 3 या 4 में दोनों ईयर में एक ही लेना है। ये बात क्लियर आपको हो जानी चाहिए, कंफ्यूज बिल्कुल मत होइए, कहीं भी जाएंगे वो ये बताएंगे, ठीक है, क्योंकि फोर, 14 आप बार बार कैसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आप इन दोनों में से एक लेंगे, ठीक है। ये क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। मैं फिर बताता हूँ आपको, या तो ये लेना है फ़र्स्ट ईयर या nd year में, या आपको ये लेना है फ़र्स्ट ईयर या nd year में, ये वाले, ठीक है।
अब बात आती है कि चलिए हमें ये नहीं लेने, इन दोनों में से एक ले लिया, अब और कौन सा आसान रहेगा। मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये nd ईयर वालों के लिए बता रहा हूँ, 1st ईयर वालों के लिए मैं अभी बता रहा हूँ। बस एक सेकंड, मतलब एक मिनट के लिए आप वीडियो को बस या तो स्किप कर दीजिए या फिर आगे बढ़ाइए, मतलब आगे बढ़ाइए। मैं अभी पहले 1st ईयर वाले बच्चों को ले रहा हूँ जो 2nd ईयर में री-, री रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। अब आपको सेकंड में आसान लेना है और इन 3 और 4 में से आपके पास ऑप्शन ख़त्म हो गया। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर 3 और 4 में से ऑप्शन ख़त्म हो गया तो मॉड्यूल 2, तो मैं बता देता हूँ मॉड्यूल 2 के अंदर आप देख रहे हैं ऑस्ट्रेलियन लिटरेचर है, ठीक है, कैनेडियन है। तो अब कैनेडियन, ऑस्ट्रेलियन बहुत से को नहीं इंटरेस्ट आता कि यार ये तो नहीं पढ़ेंगे। तो मुझे लगता है अगर आसान के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो आपको आसान है British novel, American novel, Australian novel. Novel पढ़ो, आसान है उनके मुकाबले, ठीक है। तो अगर आसान की तरफ जा रहे हैं तो आप नॉवल पढ़ लीजिए, आपको आसानी ही हो जाएगी, ठीक है। तो ईजी मैंने बता दिया। तो अगर किसी को अच्छा करना है, मतलब लिटरेचर में कुछ अच्छा करना है, तो ऑफकोर्स आपको या तो 1st ईयर या 2nd ईयर आपको ये लेना चाहिए। क्या लेना चाहिए आपको? मॉड्यूल 1 आपको लिटरेचर में काम आएगा आगे। पीजीटी का पेपर अभी 21 तारीख को हुआ है जून में, अभी डी ट्रिपल एस बी का, उसमें बहुत क्वेश्चंस थे, पोएट्री से थे, ड्रामा से थे, नॉवल से थे, ठीक है, और कुछ क्वेश्चंस आपके यहाँ से थे। तो मैं तो हमेशा बोलता हूँ लिटरेचर में किसी को भी कुछ करना है तो आप जस्ट गो विद मॉड्यूल 1 और मॉड्यूल 4, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई है तो मैं आगे बढ़ता हूँ। जो बच्चे 1st ईयर के अंदर हैं, जो बच्चे नए आए हैं, मैं उनको बताता हूँ कि आपको क्या-क्या लेना चाहिए और क्यों लेना चाहिए। जैसा कि मैंने बता दिया, तो मैंने बता दिया ना 2nd ईयर वालों को, रजिस्ट्रेशन वालों को क्या दिक्कत है, तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं 1st ईयर वालों को बताता हूँ अब क्या है। 1st ईयर वाले बच्चों को अगर लिटरेचर में कुछ अच्छा करना है तो मैं आपको सलाह देता हूँ हर बार की तरह, आप इसको नहीं छोड़ सकते और आप मेरे हिसाब से इसको नहीं छोड़ सकते। फिर भी अगर आपको लगता है कुछ थोड़ा सा हल्का हल्का वेट उठाना है, बहुत हल्का सा, बहुत हल्का सा कम होगा, तो आप 3 को ले लीजिए, 3 को। बट 3 के अंदर एक पेज है, वो 4 के अंदर नहीं है, वो क्या है मैं बताता हूँ। बट मैं पहले आपको क्लियर करा रहा हूँ कि अगर आपको लिटरेचर में कुछ करना है तो मैंने आपको ये बता दिए। अब वो साथी हैं जो कुछ, कुछ नहीं करना, लिटरेचर में सिर्फ पास होना चाहते हैं, तो वो 3 और 4 में कौन सा लेंगे और क्यों लेंगे ये बता देता हूँ। देखिए 4 में क्या है कि 7 थोड़ा लेंथी है, इसमें पोएट्री भी है, ठीक है, इंडियन के बारे में, और 14 में पोएट्री है, थोड़ा लेंथी है, 14 यहाँ भी है, तो 14 14 से 14 कट गया, तो 14 दोनों में, तो यहाँ पे कोई दिक्कत ही नहीं है। अब आता है पहला राइटिंग फ्रॉम द मार्जिन्स, ठीक है, और यहाँ पे इंडियन इंग्लिश लिटरेचर, तो यहाँ पर दोनों के अंदर जो बाजी मारी है आसानी के अंदर, वो मार्जिन ने मारी है, वो आसान है, ज़्यादा टफ नहीं है। दलित के ऊपर ज़्यादा है, जो दलित कम्युनिटी के बारे में एस टी के शेड्यूल ट्राइब है उसमें ज़्यादा है। लेकिन सीन ये है कि 700 वर्ड्स में लिखने के लिए बोलते हैं, 7 के अंदर इतना ज़्यादा बाउंड्री नहीं है कि आपको 700 वर्ड्स में क्वेश्चन का आंसर लिखना है। और लास्ट में Indian folk literature, Indian folk literature इतनी आसान नहीं है जितनी नज़र आ रही है। तो मुझे ऐसा लगता है चौदह चौदह फोर्टीन तो सेम हो गया, और जो टेन है, टेन इसके अंदर, इसके अंदर टेन आसान है, इसके अंदर तेरह आसान है, बाकी फोर्टीन और सिक्सटीन इसमें मुश्किल है, और यहाँ पर फोर्टीन और सेवन मुश्किल है। तो मुझे अगर ओवरऑल वेटेज बराबर ही है, ज़्यादा आसान और मुश्किल नहीं है, और फिर भी अगर आपको थोड़ा सा लगता है, क्योंकि सोलह टफ है, सोलह इतनी आसान नहीं है, उसमें जो फोक है, फोकलोर के बारे में जो पूछा गया है, इसमें इतना आसान नहीं, इंटरेस्ट भी नहीं बनता है, टफ पड़ जाता है। थोड़ा बहुत कहेंगे फिर भी मैं कहूँगा थोड़ा बहुत, अगर बहुत थोड़े बहुत की बात करें तो थ्री थोड़ा बहुत ही आसान है, बट आई बिलीव कि आपको सेवन के साथ जाना चाहिए, क्योंकि ये आसान थोड़ा बहुत कम हो सकता है, लेकिन इंटरेस्टेड है, मज़ा आता है पढ़ने में। वो आसान तो है पर बोर करता है। तो मुझे लगता है आपको ये लेना चाहिए। लेकिन कोई कहता है कि नहीं बिल्कुल मुझे पोएट्री से बिल्कुल नफरत है, मुझे पोएम से बिल्कुल, मुझे पोएम पढ़नी नहीं है, मुझे समझ में नहीं आती, सिर्फ पोएम, बाकी सब तो स्टोरी भी है, शॉर्ट स्टोरीज भी हैं, लेकिन पोएम को अगर आपको नफरत है तो आप तेर तीन के साथ चले जाइए। लेकिन सात वाले में याद रखिए जो टेन है ये आसान है, बिल्कुल आसान है, क्योंकि इंग्लिश स्टडीज इंडिया बहुत ही आसान है, जिसने भी थोड़ा बहुत भी समझता है कि इंडिया में इंग्लिश कैसे आई, इंग्लिश का क्या फ़ायदा, ये सब है, बहुत आसान है। तो जो आसान मतलब बिल्कुल कुछ नहीं करना चाहते उनके लिए थोड़ा बहुत अगर जो हल्का सा इंटरेस्ट लेना चाहते हैं वो ये, जो लिटरेचर के अंदर कुछ करना चाहते हैं उसके लिए ये और ये, ये मेरा अपना ओपिनियन है। देखिए सिंपल है लिटरेचर के अंदर, क्योंकि अगर कभी भी एग्जाम आता है या कुछ भी आता है सबसे पहले इसको उठाते हैं, फिर इंडियन लिटरेचर को उठाते हैं, उसके बाद अमेरिकन आता है, ये है। और आसान के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए बिल्कुल आसान है, तो सबसे पहले मैंने आपको पहले बता दिया, आसान में या तो ये आसान है, ये आसान है, और या उसके बाद फिर नॉवल आसान है, आप इनमें से कोई ले लीजिए, ठीक है। और अमेरिकन लिटरेचर को साथ में इसलिए नहीं जाता क्योंकि यहाँ भी पोएट्री है, तो पोएट्री करनी है तो फिर हम ब्रिटिश ड्रामा की पोएट्री करेंगे, वो काम भी आती है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ड्रामा ही करना है अमेरिका क्यों करेंगे, फिर हम ब्रिटिश का ड्रामा करेंगे। नॉवल ही करना है तो हम ब्रिटिश का नॉवल करेंगे, वो ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो अगर आसान ही करना तो फिर हम नॉवल करेंगे, सारे नॉवल पढ़ लेंगे, ये आसान होते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। तो last but not the least, आपको अगर आसान चाहिए तो थोड़ा सा आसान ये है और फिर नॉवल है। और अगर आपको पोएट्री से बिल्कुल नफरत है तो आसान ये है, थर्टीन फोर्टीन सिक्सटीन और नॉवल। और फिर भी लास्ट में मैं डिस्क्लेमर डाला हूँ, बिल्कुल आसान कुछ भी नहीं है इसके अंदर। ये तो वाली बात है, सौ किलो टफ है लेकिन नाइन्टी फाइव उससे कम है, बस इतना ही आसान के अंदर अंतर है, बाकी आसान कुछ नहीं। लिटरेचर के अंदर कुछ भी आसान नहीं। भाई आपको मास्टर्स बना रहे हैं वो तो आपको उम्मीद करते हैं कि आपको लिटरेचर की नॉलेज हो, ये नहीं कि आप ऐसे ही कर रहे हो। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। फिर भी कोई दिक्कत है तो मुझे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है, नंबर डिस्क्रिप्शन पे, नहीं तो मैं बता देता हूँ, मेरा नंबर फोर टाइम्स नाइन 51 53 75। ठीक है, Notes प्रोवाइड कराते हैं हम। इस बार हमने छः सब्जेक्ट से करा दिए थे, दो सब्जेक्ट्स के अपडेट नहीं हो पाए थे, तो इस बार वो भी अपडेट हो जाएंगे और कुछ सब्जेक्ट्स ऐड भी करेंगे, जैसे कि M E G six American literature, मतलब एम ई जी सिक्स हम इसमें ऐड कर रहे हैं, ठीक है। और मोस्ट प्रोबेबली जो साथी बहुत से कह रहे हैं कि भाई ग्यारह भी ऐड कर दो, तो हम ग्यारह भी कोशिश करेंगे ऐड करने की। तो काफ़ी चीज़ें बदल रही हैं, ऐसा नहीं है, और कुछ चीज़ें और भी ऐड करेंगे जैसे जैसे रिक्वायरमेंट आएगी। तो मुझे पूरी उम्मीद है आपको समझ में आया होगा जो नए साथी हैं क्यों ले रहे हैं, क्या नहीं ले रहे हैं, और आप देख लीजिएगा। और हमेशा याद रखिएगा, इस बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि आपको कोई सा भी बीच बीच में से नहीं उठाना Module में से कि भाई कहीं दस ले लिया, कहीं सत्रह ले लिया, दो ले लिया, नहीं। आपको Module चूज़ करने हैं, फिर Module में से Subject चूज़ करने हैं। You have to choose, you have to opt module, first module and then subjects from the module. मतलब तीन कम मैंडेटरी है, चार में से तीन ले लेंगे, और जहाँ तीन है वहाँ तो ऑप्शन नहीं है। जैसे यहाँ पे चार है, यहाँ पे चार है, तो इनमें तीन ले लेंगे कोई, और बाकी जब तीन है वहाँ तो तीन है ही, उसमें तो कोई बात ही नहीं, वहाँ तो तीन लेने ही लेने मैंडेटरी है, ठीक है। तो कुछ साथी कह रहे हैं कि भाई ये वाला जो है ये कैसा है, तो मुझे इतना ज़्यादा इसका बारे में पता नहीं, और मैं इसके साथ कैनेडियन ऑस्ट्रेलिया के साथ मैं कभी जाऊँगा नहीं। इससे बढ़िया तो आप मार्जिन वाला ले लीजिए। हम क्यों पढ़ेंगे कैनेडियन ऑस्ट्रेलियन नॉवल, और नॉवल ही पढ़ना तो फिर नॉवल ही पढ़ेंगे ना, हम क्यों लिटरेचर पढ़ेंगे ऑस्ट्रेलियन की, इससे बढ़िया ब्रिटिश लिटरेचर पढ़ेंगे, उसमें ज़्यादा फ़ायदा होगा, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो आप इंजॉय कीजिए, लिटरेचर मुश्किल नहीं है और आसान है, और कभी कोई दिक्कत हो तो आप हमें व्हाट्सअप कीजिए, Notes चाहिए तो हमसे बात कीजिए। और क्लासेस शुरू हो जाएंगी, आप सबको बताता हूँ मैं, जुलाई के बाद क्लासेस शुरू हो जाएंगी दिसंबर के एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। और किसी को जो जो Subject पढ़ने हैं बता दीजिएगा, हम उसके Notes बना रहे हैं, और कुछ ऐसा मिस हो जाए तो फिर भी आप बता दीजिएगा, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। Best of luck, best wishes, पढ़िए और आगे बढ़िए, ठीक है। Thank you, bye bye, take care.